हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज हम एक्सप्लेन करेंगे नेटफ्लिक्स की एक science fiction series the O A के सीजन वन के छठे एपिसोड फोकिंग पाथ्स को। इसकी I M D B rating eight point two है। अगर आपने इस सीरीज़ के पहले एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए बिना देरी किए चलते हैं कहानी की ओर। दोस्तों, एपिसोड की शुरुआत में हम बक को देखते हैं जो अपने घर में प्रायरी के सिखाए हुए मूवमेंट्स प्रैक्टिस कर रहा था। रात होते ही बक उस सुनसान घर की तरफ निकल जाता है जहां वो लोग रोज़ मिलते थे। प्रायरी कहती है कि हमें कभी भी इस बात पर विश्वास नहीं था कि हम एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जा सकते हैं, मगर हमें इस पर यकीन तब होने लगा जब स्कॉट के शरीर से बहा हुआ खून फर्श से उसके शरीर के अंदर वापस जाने लगा। हम लोग रोज़ प्रैक्टिस करने लगे और हमने कभी भी भरोसा नहीं खोया। देखते ही देखते दो साल गुजर गए। मेरे पास पहला मूवमेंट था और होमेर के पास दूसरा, स्कॉट के पास तीसरा और रेनाटा के पास चौथा, लेकिन अभी भी हमारे पास पांचवा मूवमेंट नहीं था। रेनाटा के पिछले नियर डेथ एक्सपीरियंस के दौरान उसे पता चला कि एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जाने से लोगों को एमनीशिया हो सकता है, यानी कि वो उनकी याददाश्त खो सकते हैं। इसलिए उन्होंने एक तरीका निकाला। जैसे गाने के सुरों को नोट्स में लिखा जाता है, उन्होंने भी अपने मूवमेंट्स को अलग अलग सिंबल से, निशानों से याद करने का तरीका ढूंढा। उन्होंने उन निशानों को अपने शरीर के ऊपर ड्रॉ कर लिया, जिससे कि अगर उनकी याददाश्त चली भी जाए उन्हें वापस आने में वो निशान मदद करे। होमेर ने अपनी पीठ पर दूसरा और चौथा मूवमेंट बना लिया और प्रायरी ने पहला और तीसरा। अगले सीन में प्रायरी अपनी टीम को वही निशान दिखाती है। बक बहुत इमोशनल हो जाता है और प्रायरी से पूछता है कि तुम अपने नियर डेथ एक्सपीरियंस में ही क्यों नहीं रह गई, तुम अपने आप को मार सकती थी। वह कहती है कि यह काम नहीं करता क्योंकि नियर डेथ एक्सपीरियंस टेम्पररी होते हैं। ये मूवमेंट्स ही एक तरीका था जो हमें परमानेंटली एक दुनिया में हमेशा के लिए रख सकता था और हमारे लिए कैद से छुटकारा पाने का यही एकमात्र तरीका था। हमें फ्रीडम मिल पाती और हम इसके ज़रिए एक नई ज़िंदगी जीने के लिए तैयार थे। जैसी प्रायरी से पूछता है कि जब वह दूसरी दुनिया का दरवाज़ा खोलेंगे तो वह कैसा दिखेगा। इस पर प्रायरी कहती है कि उसे नहीं पता क्योंकि उसने कभी भी यह नहीं किया था, मगर वह जानती थी कि वह इनविजिबल होगा, यानी अदृश्य होगा। वह आगे कहती है कि जब एक इंसान एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन पर जाता है तो कई सारी चीज़ें अलग हो सकती हैं, मगर समय में कोई बदलाव नहीं होगा। यह आपको सिर्फ एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाएगा, मगर इसके लिए हमें पांचों मूवमेंट पता होने चाहिए और ये मूवमेंट्स हमें एक साथ एक ही फीलिंग से करने होंगे। वह आगे कहती है कि जैसे जैसे हमें मूवमेंट मिलते गए वैसे वैसे वही मूवमेंट्स एंजल हंटर यानी हैप को भी मिलते गए। उन्हें सारे मूवमेंट्स हैप से पहले सीखने थे जिससे कि वे लोग आज़ाद हो सके।
देखते ही देखते एक साल गुजर जाता है, लेकिन रेचल को अभी तक पांचवा मूवमेंट नहीं मिला था। प्रायरी मन ही मन ये सोचने लगती है कि क्या उन्हें पांचवा मूवमेंट मिलेगा भी या नहीं। वह कहती है कि हम सब साथ थे मगर हैप अकेला था। उसके पास सिर्फ एक ही इंसान था जिसके साथ वह अपनी मन की बात बांट सकता था और वो था उसका दोस्त लियोन। दोस्तों, अभी तक हमने प्रायरी के नज़रिए से इस कहानी को समझा, लेकिन पहली बार हम हैप के नज़रिए से इस कहानी को देखते हैं और थोड़े समय के लिए हमें प्रायरी देखने को नहीं मिलती और अभी तक ये दिखाया नहीं गया है कि प्रायरी को लियोन के बारे में कैसे पता था। अगले सीन में हैप लियोन से एक हॉस्पिटल में मिलने जाता है। हैप लियोन को बताता है कि उसने हाल ही में एक सपना देखा जिसमें वह जाल में फंसा हुआ था, जैसे एक चूहा जाल में फंस गया हो। दोस्तों, इसका मतलब यह था कि हैप अपने एक्सपेरिमेंट में इतना जुट गया था कि वह अपने आप को एक जाल में फंसे हुए चूहे की तरह देखता है। आगे की सीन में दिखाते हैं कि लियोन भी हैप की तरह एक हॉस्पिटल में एक्सपेरिमेंट करता था और उसने भी कई लोगों को कैदी बनाकर रखा हुआ था। हम हैप के एक अलग चेहरे को देखते हैं। वह लियोन को कहता है कि कभी-कभी वो बहुत दुखी हो जाता है ये सोचकर कि वह उन कैदियों का गुनहगार है। वह कहता है कि उसे अपने कैदियों से लगाव हो गया है। इस पर लियोन कहता है कि जब उसे अपने कैदियों से लगाव होने लगता है वह उन्हें मार डालता है। वह हैप से कहता है कि तुम हमेशा एक्सपेरिमेंट से होने वाले लाभ को देखो और अपने खिलाफ सारे सबूत मिटा दो। बातों ही बातों में हैप लियोन को बताता है कि उसने दूसरी डायमेंशन में जाने का तरीका खोज लिया है। हैप कहता है कि मुझे लाभ की फिक्र नहीं, मैं बस सच्चाई को जानना चाहता हूँ। लियोन हैप को एक स्टोर रूम में ले जाता है और उसे एक बॉक्स खोलने के लिए कहता है। वह बॉक्स तो खाली था मगर उसमें एक लिक्विड था। जब हैप लियोन से पूछता है कि ये तो खाली है, तुम मुझे क्या दिखाना चाहते हो, लियोन कोई जवाब नहीं देता। जब हैप पीछे मुड़कर देखता है, लियोन उसे गन पॉइंट पर ले लेता है और उसे उसके एक्सपेरिमेंट के बारे में सब कुछ बताने के लिए कहता है। हैप कहता है, मैं तुम्हें नहीं बता सकता। लियोन और हैप के बीच हाथापाई हो जाती है और खुद को बचाने के लिए हैप लियोन को मार डालता है। अगले सीन में हैप अपने चेहरे को स्कार्फ से ढककर हॉस्पिटल से निकलता है और रास्ते में एक नर्स को बताता है कि लियोन ने हॉस्पिटल के एक कोने पर कुछ लोगों को कैद कर रखा है। ये करके शायद हैप अपने पछतावे को थोड़ा कम करने की कोशिश करता है। अगले सीन में हैप प्रायरी को एक्सपेरिमेंट के लिए लेकर जाता है। वह प्रायरी से कहता है कि उसे बाकियों की फिक्र नहीं, लेकिन उसे प्रायरी की फिक्र है। वह प्रायरी से कहता है कि हम कल यहाँ से भाग जाएंगे और हम उन लोगों को ठीक करेंगे जिन्हें कभी भी ठीक न होने वाली बीमारी हो। हैप आगे कहता है कि वह उसे होमेर से ज़्यादा समझेगा।
प्रायरी उसे पूछती है कि बाकियों का क्या होगा। इस पर हैप कहता है कि वह उनका ख्याल रखेगा। यह सुनकर प्रायरी उसे कहती है कि वह कभी भी उसके साथ नहीं जाएगी। हैप एक्सपेरिमेंट शुरू कर देता है और प्रायरी मरकर खतून के दुनिया के जैसी ही एक दुनिया में जाती है। वह चारों तरफ खतून को ढूंढती है, उसे पुकारती है, मगर इससे पहले कि उसे खतून मिलती वह अपने नियर डेथ एक्सपीरियंस से बाहर आ जाती है। एक्सपेरिमेंट खत्म होने पर हैप उसे उसके नियर डेथ एक्सपीरियंस में रिकॉर्ड हुए कुछ आवाज़ें सुनाता है। प्रायरी एक आवाज़ को पहचान लेती है और हैप कहता है कि ये आवाज़ें सैटर्न ग्रह के रिंग्स की आवाज़ें थी। अपने सेल में पहुंचकर प्रायरी होमेर को उसके साथ क्या हुआ वो बताती है। प्रायरी कहती है कि शायद खतून नहीं चाहती कि यह पांचवा मूवमेंट हैप को मिले। इस पर होमेर उसे दिलासा देते हुए कहता है कि हमें पांचवा मूवमेंट ज़रूर मिलेगा। अगले सीन में दिखाते हैं कि हैप हेडफोन लगाकर प्रायरी की एन डी ई की आवाज़ें सुन रहा था कि तभी शेरिफ घर के अंदर आ जाता है और वह हैप के स्क्रीन में उन कैदियों को देख लेता है। शेरिफ हैप के सर पर गन तान देता है। सीन यहीं कट हो जाता है और हम बक के पिता को देखते हैं जो घर का फ्रंट डोर खुला देखकर दरवाजे को बंद कर देता है। दोस्तों, अगर आपको याद होगा कि प्रायरी ने उन्हें कहा था कि जब वे लोग मिले तब उन्हें अपने घर का मेन डोर खुला रखना होगा। दोस्तों, अब आगे क्या होगा इसका पता हमें अगले एपिसोड्स में ही चल पाएगा। दोस्तों, अगर आपको मेरा काम थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।